मुकेश अमबानी के लिए एक और बूरी खबर सामने आ रही है मुकेश अमबानी और रिलाइंस पर बड़ा जुर्माना लगाया गया है बताया जा रहा है कि शेयर कारोबार में हेरा फेरी के लिए सेबी ने मुकेश अमबानी और रिलाइंस पर भारी जुर्माना लगाया है यहां आपको बता दे कि कुछ दिन पहले ही मुकेश अंबानी को एक बूरी खबर में मिली थी कि वह अब एशिया के सबसे अमेर शक्स नहीं रहे और चीन के वाटर किंग कहे जाने वाले कारोबारी जोंग शांशान ने उन्हें पचार दिया है अभी इस मामले को चंद दिन ही गुजरे है कि अंबानी के लिए एक दूसरी बूरी खबर आ गई है शेयर मार्किट नियामक सेवी ने शेयर की हेरा फेरी के मामले में रिलाइंस और मुकेश अंबानी पर तगड़ा जुरुमाना लगाया है यानि मुकेश अंबानी को 40 करोड रुपे का फटका लगा है उनके अलावा नवी मुंबई सेज प्राइविट लिम्टिट पर 20 करोड रुपे और मुंबई सेट लिम्टिट पर भी 10 करोड रुपे का जुरुमाना लगाया है सेवी ने आरोप लगाया है कि RIL ने IPL के शेरों की ट्रेडिंग में गड़बड़ी की थी यह मामला नवंबर 2007 का है जो Reliance Petroleum Limited यानी RPL के शेरों की Future and Option section में ट्रेडिंग से जुड़ा है Reliance Industry Limited यानी RIL ने मार्च 2007 में RPL में 4.1% हिस्सेदारी बेचने का फैसला किया था हाला कि बाद में 2009 में Reliance Industry की इस सबसी जाइरी कंपनी का Reliance Industry में ही विलाय हो गया आपको बता दे कि सेवी का रोप है कि Reliance Industry ने RPL में अपनी करीब 4.1% हिस्सेदारी बेचने में गड़बड़ी की है पहले Reliance की तरफ से डील कर रही थी कुछ पार्टियों ने RPL Futures को खरीद लिया इसके चलते जब Reliance की तरफ से RPL में अपनी हिस्सेदारी बेची तो कंपने का फायदा हुआ क्योंकि RPL Futures खरीदे जाने की वजह से Future and Option सेग्मेंट में RPL की सेटलमेंट की कीमत कम हो गई सेविय दिकारी बिजदिलीप ने अपने 95 पन्नों के अपने आदेश में कहा कि सिक्योर्टीज की मात्रा या कीमत में कोई भी घडबड़ी हमेशा बाजार में निवेशकों की विश्वाश को चोट पहुचाती है और वो बाजार में हुई हेरा फेरी में सबसे अधिक प्रभावित होते हैं उन्होंने कहा कि इस मामले में आप निवेशक इस बात से अंजान थे कि फ्यूचर एंड ऑप्शन शेक्षन में सोधे के पीछे रिलाइंस इंड्रस्टी है सुनवाई अधिकारी ने कहा कि कारोबार में गडबड़ी से सही कीमत बाहर नहीं आती उन्होंने कहा कि मेरा विचार है कि गडबड़ी किये जाने वाले ऐसे कामों को सक्ती से निप्टा जाना चाहिए ताकि पुझी बाजार में इस प्रकार की गतिविदियो को रोका जा सकी इस बारे में फिलाल R.I.L. से कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली है उमीद है कि जल्धी रिलाइंस इस पर अपना पक्ष रखेगा यहां आपको बताते चले कि बजार न्यामक सिक्योरिटी एंट एक्सचेंज बोर्ट ओफ इंडिया ने रिलाइंस इंडरस्ट्री उसके चेर्मेंट और प्रबंदत निदेशक मुकेश अंबानी के साथ दो अन्ये कम्पनियों पर जुर्माना लगाया है सेवी ने जुर्माने की है कारवाई रिलाइंस पेट्रोलियम के शेरों में कती तोर पर नवंबर 2007 में हेरा फेरी के लिए की है गोरतलब है कि सेवी ने 24 मार्च 2017 के दिन आरपी एल केस में आर आई एल और अन्ये संस्थानों को आदेश दिया था कि वो निवेशकों के 447 करोड रूपे लोटाएं ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Rajgarana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti Garden A J.B.D. Banquets Enterprise